हेलो दोस्तों, मैं रुस्तम और आप देख रहे हैं नॉलेज लाइफ। दोस्तों, मैं लेकर आया हूं bihar board दसवीं परीक्षा के लिए science का Chapter wise objective question. और दोस्तों, हम देखेंगे चैप्टर टू मानव नेत्र तथा रंग बिरंगी संसार। और इसका पहला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश प्रतीत होता है। ये दो हज़ार चौदह सी में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए है नीला, ऑप्शन बी है उजला उजला, ऑप्शन सी है लाल और ऑप्शन डी है काला। तो दोस्तों आंसर है डी काला। इस तरह से नेक्स्ट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, श्वेत रंग कितने रंगों में के मेल से बना है? ये दो हज़ार सोलह सी में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए तीन, बी चार, सी पाँच और डी है सात। तो आंसर होगा डी सात। क्वेश्चन नंबर थ्री, दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंगदैर्ध्य अधिकतम होता है? ये दो हज़ार ए तेरह ए में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन है ए बैंगनी, बी लाल, सी नीला और डी पीला। आंसर है बी लाल। क्वेश्चन नंबर फोर, एक स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु होता है। दो हज़ार चौदह ए में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ऑप्शन बी है शून्य, ऑप्शन सी है दो सौ पचास सेंटीमीटर, ऑप्शन डी है अनंत। यही आंसर है अनंत। क्वेश्चन नंबर फाइव, इंद्रधनुष का का बनना किस परिघटना पर आधारित है? ये ऑप्शन ए है प्रकाश का परावर्तन, बी है प्रकाश का अपवर्तन, सी है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण और डी है इनमें से कोई नहीं। तो आंसर है सी प्रकाश का वर्ण विक्षेपण से इंद्रधनुष बनता है। इस तरह से क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो नेत्र निकट स्थित वस्तुओं को साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में होता है। ये दो हज़ार चौदह ए में आया हुआ प्रश्न है। आंसर ए है, ऑप्शन है ए दूरदृष्टि दोष, बी निकट दृष्टि दोष, सी जरा दृष्टि दोष और डी आवर्धन क्षमता। तो दोस्तों आंसर है ए दूरदृष्टि दोष। क्वेश्चन नंबर सेवन, किसी कोलाइडी विलयन में निलंबन कणों के से प्रकाश के पराकीर्णन को कहा जाता है। ये दो हज़ार चौदह सी में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए वायुमंडलीय प्रभाव, बी टिंडल प्रभाव, किंडल प्रभाव, सी टिंडल प्रभाव या डी क्विंटल प्रभाव। तो दोस्तों आंसर है सी टिंडल प्रभाव। क्वेश्चन नंबर एट, सामान्य मानव नेत्र का दूर बिंदु है। Option A twenty five centimetre, B twenty five millimetre, option C twenty five metre और डी अनंत पर। तो दोस्तों सामान्य नेत्र का दूरबिंदु होता है अनंत, ऑप्शन डी। इस तरह से क्वेश्चन नंबर नाइन, निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति के चश्मे में होता है। यह 2016 सी में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए है उत्तल लेंस, बी अवतल लेंस, सी बेलनाकार लेंस, डी इनमें से कोई नहीं। तो आंसर है बी अवतल लेंस है। क्वेश्चन नंबर टेन, मानव नेत्र में उपस्थित लेंस है। दो हज़ार सोलह ए में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए उत्तल लेंस, बी कोई लेंस नहीं होता, सी अवतल लेंस, डी इनमें से कोई नहीं। तो आंसर होगा ए मानव नेत्र में उत्तल लेंस होता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है? ऑप्शन ए है जल, बी कांच, सी मिट्टी, डी है मिट्टी, सी है प्लास्टिक और डी है मिट्टी। तो आंसर होगा डी मिट्टी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से किस दृष्टि दोष में नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस धुंधला या अपारदर्शी होता है? ऑप्शन ए है निकट दृष्टि, बी है मोतियाबिंद, सी है दीर्घ दृष्टि दोष या डी है जरा दृष्टि। तो दोस्तों तो आंसर है बी मोतियाबिंद में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की अल्पमत दूरी होती है लगभग। ये 2012 ए में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए है 25 मीटर, ऑप्शन बी है 2.5 सीएम, ऑप्शन सी है 25 सीएम या डी है 2.5 मीटर। तो दोस्तों आंसर है सी 25 सीएम यानी 25 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 14, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? 2015 ए में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए है कांच की झिल्ली, बी अवतल दर्पण, सी उत्तल दर्पण, डी प्रिज्म। तो आंसर है D prism. Question number 15, spectrum में किस रंग की किरण का विचलन झुकाव विचलन या झुकाव अधिक होता है? दो हज़ार ए ग्यारह और 2015 में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए है लाल, बी हरा, सी पीला, डी बैंगनी। तो आंसर होगा डी बैंगनी का। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है। ऑप्शन ए पुतली द्वारा, बी दृष्टिपटल द्वारा, सी पक्ष माभी द्वारा, डी पत्रिका द्वारा। तो आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, निकट दृष्टि दोष का निवारण किस लेंस से किया जाता है? 2016 ए और 2011 सी में आया हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए है उत्तल लेंस, बी अवतल लेंस, सी बायोफोकल लेंस, डी कोई भी लेंस नहीं। तो आंसर होगा बी अवतल लेंस। क्वेश्चन नंबर एट्टीन, दीर्घ दृष्टि के निवारण के लिए उपयोग किया जाता है। गोलीय बेलनाकार लेंस, बी उत्तल लेंस, सी सम उत्तल लेंस, डी अवतल लेंस। तो दोस्तों आंसर है बी उत्तल लेंस। इस तरह से क्वेश्चन नंबर एट्टीन है, दीर्घ दृष्टि के निवारण के लिए उपयोग किया जाता है। गोलीय बेलनाकार लेंस, उत्तल लेंस, सम उत्तल लेंस, अवतल लेंस। तो दोस्तों आंसर है बी उत्तल लेंस। ये दो बार इस क्वेश्चन आ गया है, स्कैन हो गया है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, आई एंगस्ट्रम का मान क्या होता है? आई वन आई एंगस्ट्रम का मान क्या होगा? ये दो हज़ार सोलह सी में पूछा हुआ प्रश्न है। ऑप्शन ए है टेन के पावर माइनस टेन मीटर, टेन के पावर माइनस एट मीटर, टेन के पावर माइनस इलेवन मीटर या इनमें से कोई नहीं। आंसर है ए टेन के पावर माइनस टेन मीटर। तो से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, जरा जरा दूरदर्शिता के निवारण के लिए उपयोग किया जाता है। ऑप्शन ए गोलाकार बेलना बेलना लेंस, उत्तल लेंस, द्विफोकली फोक्सी लेंस या अवतल लेंस। तो दोस्तों जरा दृष्टि के लिए उपयोग किया जाता है द्विफोक्सी लेंस। आंसर होगा C. Question number twenty one, मानव नेत्र तथा नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं वह है। ऑप्शन ए दो हज़ार तेरह सी और दो हज़ार चौदह ए में आया प्रश्न है। ऑप्शन ए है कार्निया, बी पत्रिका, सी पुतली या डी दृष्टिपटल। तो आंसर होगा डी दृष्टिपटल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, प्रकाश किस वर रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होता है? ये दो हज़ार सोलह सी का प्रश्न है। ऑप्शन ए है बैगनी, बी हरा, सी लाल या डी इनमें से कोई नहीं। आंसर होगा सी लाल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, प्रिज्म से प्रकाश की कौन सी परिघटना घटती है? ऑप्शन ए परावर्तन, बी अपवर्तन, सी वर्ण विक्षेपण या डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आंसर है सी वर्ण विक्षेपण। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, मानव नेत्र के किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? ये दो हज़ार सोलह सी का प्रश्न है। Option A cornea, B option A है कार्निया, बी है दृष्टि पत्रिका, सी है पुतली या डी है दृष्टिपटल। तो दोस्तों आंसर होगा डी दृष्टिपटल। इस तरह से and last question number twenty five है, मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित करता है। ऐसा हो, हो पाने के कारण। ऑप्शन ए है जरा दृष्टि दूरदृष्टिता, बी है सामंजन, सी है निकट दृष्टि, डी है दीर्घ दृष्टि। तो दोस्तों आंसर है बी सामंजन के कारण होता है। दोस्तों इस तरह से और भी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल नॉलेज लाइफ को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें।
तब तक के लिए शुक्रिया।